आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे cgpsc द्वारा जो ACF का एग्जाम लिया गया था ना, ACF जिसको CGFSE के नाम से एग्जाम हुआ था, छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट सर्विस एग्जाम 2020, जिसका एग्जाम हुआ था 5 दिसंबर 2021 को, मतलब कि एक महीना पहले ही इसका एग्जाम हुआ है। इसको हम लोग जो है ACF के नाम से जान रहे हैं, क्योंकि जो पोस्ट था ना वो ACF का पोस्ट था। ACF इसका पूरा होता, मतलब पूरा नाम होता है ACF का असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट, हिंदी में कहें तो सहायक वन संरक्षक। तो सहायक वन संरक्षक के पद के लिए छत्तीसगढ़ वन सेवा परीक्षा 2020 5 दिसंबर 2021 को आयोजित किया गया था, मतलब कि एक महीने पहले ही यह परीक्षा हुआ है। तो इसमें जो है दो पेपर हुआ था, तो इसमें हमारा जो काम का जो चीज है ना वो पहले पेपर में है, जिसमें छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन, हिंदी भाषा, उसके बाद जो छत्तीसगढ़ी भाषा और साथ ही साथ में जो एप्टीट्यूड वाला था वो चीज काम का है। तो फर्स्ट पेपर हम इसमें देखेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उसको हम लोग काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो भी आपको देखने समझने को मिलेगा। तो आप लोग जो है वीडियो को आखिर तक देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मतलब क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो देखिएगा ये पहला क्वेश्चन यहां पर लिया है, छत्तीसगढ़ राज्य में निम्नलिखित सिंचाई परियोजनाएं किस नदी पर स्थापित की गई है, सुमेल कीजिए ये बोल रहा है। तो ये CGFSE मतलब कि ACF का पहला क्वेश्चन। तो इस तरफ जो है परियोजनाएं, इस तरफ नदियां दी हुई है। तो देखिएगा बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव परियोजना, तो ये कहां पर है भाई? सिलियारी नदी में है बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव परियोजना। वैसे ना ये वाला जो है अधिकतर लोग नहीं जानते रहे होंगे, लेकिन बाकी जो है उसको जान रहे होंगे। जैसे कि रविशंकर जलाशय कहां पर है भाई? महानदी में। मिनी माता जलाशय सबको पता है हसदेव में। वीर नारायण सिंह परियोजना ये कोडार नदी में है। तो इस तरह से आपका क्या कूट बनेगा, तो देखिएगा पहला का बनेगा तीन, दूसरा का बनेगा चार, तीसरा का बनेगा दो, पहला चौथा का एक। तो तीन चार दो एक ये जो है आपका कूट बनेगा। तो हम लोग कूट में देख लेते हैं तीन चार दो एक, तो तीन चार दो एक ये रहा। तो ये जो है इसका उत्तर था। तो इस तरह से आप लोगों को जितनी भी परियोजनाएं हैं, छोटी बड़ी सभी परियोजनाओं को ध्यान में रखना होगा कि वो किस नदी में है, किस जिले में है और कोई खास बात है तो वो भी। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक अरण्य क्षेत्र किस वन का है, अवरोही क्रम में सजाइए। तो देखिएगा 2021 के ना बहुत सारे परीक्षाओं में इस टाइप वाला क्वेश्चन पूछा गया था, आरोही क्रम में सजाइए, अवरोही क्रम में सजाइए। तो अरण्य मतलब क्या होता है? वन। तो वन क्षेत्र बताना है आपको। अवरोही क्रम मतलब बढ़ते से घटते, मतलब ज्यादा से कम की तरफ, पहले सबसे ज्यादा कौन सा है, फिर उससे कम कौन सा, फिर उससे कम कौन सा, उसको बोलते हैं अवरोही। मतलब कि ऐसे ये ये बड़ा है फिर ये छोटा होता जा रहा है ऐसे ऐसे, तो ये क्या होगा? अवरोही क्रम। वहीं आरोही एक होता है आरोही, आरोही ये उल्टा हो जाएगा, ये जो है कम से ज्यादा, कम से ज्यादा की तरफ आरोही। तो यहां पर बढ़ते से घटते में हमको बताना है। तो आ, हमारे यहां देखिएगा सबसे ज्यादा जो है अरण्य क्षेत्र वो है मिश्रित वन का, जो लगभग लगभग तिरालीस प्रतिशत है, मैं काफी सारे वीडियोस में बता चुका हूं। उसके बाद दूसरे स्थान में साल वन है चालीस प्रतिशत, तीसरे स्थान में सागौन है नौ प्रतिशत, उसके बाद शीशम, इसका परसेंटेज कितना है नहीं मालूम, लेकिन ये काफी कम है नौ से, वैसे बहुत ज्यादा है हमारे छत्तीसगढ़ में, लेकिन इनकी तुलना में काफी कम है। तो आपका क्या बनेगा कूट? तो देखिएगा सबसे पहले मिश्रित वन आ जाएगा चौथा नंबर वाला सबसे पहले, फिर साल आ जाएगा एक नंबर, सागौन आ जाएगा दो, शीशम आ जाएगा तीन, तो चार एक दो तीन ये जो है आपका कूट बनेगा, चार एक दो तीन, चार एक दो तीन ये रहा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, छत्तीसगढ़ में उपलब्ध खनिज भंडार की स्थिति क्या है, अधिकतम से न्यूनतम क्रम में लिखिए, मतलब कि अवरोही क्रम में बताना है यहां पर। तो यहां पर अलग तरीके से बोल दिया है, अधिकतम से न्यूनतम बोल दिया सीधा सीधा। तो ये अवरोही क्रम में लगाना है खनिज भंडार की स्थिति में सबसे ज्यादा खनिज आ, मतलब सबसे ज्यादा कौन सा खनिज है हमारे यहाँ भंडारित। तो यहां पर देखिएगा जो सबसे ज्यादा खनिज हमारे छत्तीसगढ़ में कोयला है, तो सबसे पहले कोयला आ जाएगा, ऊपर में रख लेते हैं इसको कोयला, कोयला सबसे ज्यादा है। उसके बाद दूसरे स्थान में चूना पत्थर है, तीसरे स्थान में आएगा आपका लोहा, चौथे स्थान में डोलोमाइट। तो तीन एक दो चार, तीन एक सॉरी सॉरी तीन एक नहीं, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, ये जो है आपका कूट बनेगा, तीन दो एक चार, ये तीन दो एक चार। अगला क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, देखिएगा क्या बोल रहा है, राज्य में प्राप्त खनिजों को जिलेवार सुमेलित कीजिए। जो आप नॉर्मली कोई सा भी बुक खरीदते हो कोचिंग वाली कोई सा भी, तो उसमें जो है ना खनिजों का जिलेवार विवरण दिया हुआ होता है कि ग्रेनाइट इस इस जिले में पाया जाता है, तो उस टाइप से आपको मिलान करना है। तो देखिएगा ग्रेनाइट कहां मिलता है, ग्रेनाइट जो है दक्षिण छत्तीसगढ़ में मिलता है। अब यहां पर देखिएगा दक्षिण छत्तीसगढ़, तो यहां कांकेर, कोंडागांव, दंतेवाड़ा, तो इनमें जो है आपका बॉक्साइट पूरे में नहीं मिलेगा, चूना पत्थर भी सभी में नहीं मिलेगा, लेकिन जो ग्रेनाइट है इन सभी में मिलेगा, कांकेर, कोंडागांव, दंतेवाड़ा में। उसके बाद दिया है बॉक्साइट, तो बॉक्साइट जो है ना दक्षिण छत्तीसगढ़ के भी कुछ जिले में मिलता है, उत्तरी छत्तीसगढ़ में भी मिलता है और मध्य छत्तीसगढ़ में भी पता चला है बॉक्साइट के भंडारों के बारे में। तो देखिएगा कोरबा में है, ये तो जगजाहिर है, कोंडागांव में भी कुछ प्राप्त हुआ है भंडार, कबीरधाम में भी मिला है। उसके बाद ये जसपुर है, जसपुर में तो है ही, तो बॉक्साइट आ जाएगा तीसरे नंबर में। उसके बाद चूना, चूना पत्थर, तो चूना पत्थर भाई कहां मिलता है? तो देखिएगा चूना पत्थर मुख्यतः मध्य छत्तीसगढ़ में मिलता है, लेकिन दक्षिण छत्तीसगढ़ के भी काफी सारे स्थलों में मिलता है। तो यहां पर देखिएगा बस्तर में भी मिलता है, सुकमा में भी मिलता है, बेमेतरा में भी, बिलासपुर में भी, तो ये आपका दो हो जाएगा। उस वक्त कोयला, कोयला जो है अभी तक केवल और केवल उत्तरी छत्तीसगढ़ में ही भंडारों के बारे में पता चला है। तो कोरबा, रायगढ़, सूरजपुर, कोरिया, यहां पर आपका कोयला आ जाएगा। तो क्या कूट बन रहा है भाई? तो देखते हैं, एक का हो जाएगा चार, दो का हो जाएगा तीन, उसके बाद सी का हो जाएगा दो और डी का हो जाएगा एक। तो चार तीन दो एक, मतलब उल्टा चार तीन दो एक, ये जो है आपका कूट बन रहा है, चार तीन दो एक कहा गया ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, इसमें ना कूट वाले क्वेश्चन काफी पूछे गए थे, जो ACF का एग्जाम हुआ था, कूट वाले क्वेश्चन भर भर के हैं इसमें। अगला देखते हैं, निम्नलिखित शक्कर कारखाने प्रदेश के किन जिले में स्थित है? तो जो शक्कर कारखाने हैं वो किन जिलों में स्थित है ये आपको बताना है, सुमेलित करना है, जोड़ी मिलाना है। अब यहां पर एक चीज देखिएगा, यहां कवर्धा दिया है, यहां पर कबीरधाम दिया है, तो यहां पर ये क्वेश्चन मतलब सेंस नहीं बनता है, विलोपित ही होगा, क्योंकि भाई यहां ऑप्शन गलत दे दिया है। और जो इसने अपना वो जारी किया था ना आ, मॉडल आंसर, तो उसमें क्या किया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को ले लिया कबीरधाम, भोरमदेव को ले लिया कवर्धा। तो भाई इसमें कोई मतलब नहीं बनता, कवर्धा कबीरधाम दोनों एक ही है। तो जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है वो, चलो ये इसको हम लोग छोड़ देते हैं, कवर्धा भाई अब कबीरधाम हो चुका है ना, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कबीरधाम में है, भोरमदेव ये भी कबीरधाम में। आप लोग जानकारी के लिए, मां दंतेश्वरी शक्कर कारखाना ये है बालोद जिले में, महामाया शक्कर कारखाना है सूरजपुर जिले में, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। सबसे पुराना जो है ना भोरमदेव शक्कर कारखाना है और सबसे नया सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना। अगला हम देखते हैं राज्य में प्रथम उद्योग का क्या नाम है। काफी मतलब क्या कहना चाहिए, रिपीटेड क्वेश्चन है, काफी बार पूछा गया है। तो बंगाल नागपुर कॉटन मिल ये जो है सबसे पुराना उद्योग है हमारे छत्तीसगढ़ में स्थापित। अगला क्वेश्चन दिया है पंचायती राज से है, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम में अनुसूचित क्षेत्र की ग्राम सभा की शक्तियों और कृत्यों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी धारा है? तो यहां पर जो आंसर लिया है cgpsc ने तो वो लिया है इसको, लेकिन जहां तक ना मेरे को लग रहा है इसका आंसर होना चाहिए धारा एक सौ उनतीस ग, शक्तियां और जो कृत्य है उससे रिलेटेड। आप लोग इसको बताइएगा, मैंने इसको खोज के देखा तो मेरे पास जो सोर्स था तो उसमें ये मिल रहा है, लेकिन cgpsc ने ये लिया है। हालांकि मेरे पास जो सोर्स है ना, मैं थोड़ा सा उसमें डाउट है मेरे को, तो मैं इसीलिए इसका जो आंसर लिया है cgpsc ने उसी के साथ जा रहा हूं। बाकी अपना डाउट भी मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप उसको खोज सकें। अगला हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किन राज्यों की ग्राम पंचायतों में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया गया है। तो देखिएगा 50 प्रतिशत आरक्षण हमारे छत्तीसगढ़ में है, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश में है, गुजरात में है, मतलब तीनों में है ये 50 प्रतिशत आरक्षण। एक दो तीन। अभी वैसे ना बहुत सारे राज्यों में चल रहा है ये बात, जो महिलाएं हैं उनको पंचायती राज से जोड़ने के लिए, और भाई इसका दुरुपयोग भी काफी हो रहा है। क्या होता है, महिलाओं को पंचायत में जैसे सरपंच बना दिया जाता है, पंच बना दिया जाता है, लेकिन उनके घर के जो पुरुष होते हैं, उनके पति हो गए या फिर उनके भाई वगैरह हो गए, कोई भी हो गए, तो वो लोग जो है काम करते हैं। अगला हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कहां पर संविधान की पांचवी अनुसूची लागी, लागू है? तो देखिएगा, संविधान की पांचवी अनुसूची से तात्पर्य है हमारे हमारे छत्तीसगढ़ में जो <coughs> अनुसूचित क्षेत्र है ना, अनुसूचित क्षेत्र जिसको हम कहते हैं आदिवासी विकास खंड, जिनकी संख्या है टोटल पचासी। तो ये जो पचासी विकास खंड है, पचासी ब्लॉक हैं, इनमें पांचवी अनुसूची लागू है। इन पचासी विकास खंडों में से आ, मतलब ये जो पचासी विकास खंड है ना, तो ये हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के लगभग तेरह जिलों में, आ, हाँ तेरह जिलों में ये विस्तारित है, मतलब तेरह जिले में ये जो है पचासी विकास खंड फैला हुआ है, तेरह, हाँ ठीक, तेरह जिलों में। तो इनमें से, इन तेरह जिलों में से ना जो सात जिले हैं वो पूर्णतः आदिवासी विकास खंड वाले जिले हैं और छह जिले जो हैं आंशिक हैं। अब यहां पर जो है ना ये है, ये भी है, ये भी है भानुप्रतापपुर कांकेर में, लेकिन जो धमधा है ना, जो कि बेमेतरा जिले में आता है, बेमेतरा जिले का कोई भी विकास खंड अनुसूचित क्षेत्र में नहीं आता है। तो धमधा बेमेतरा में है कि दुर्ग में है? दुर्ग में है शायद मेरे ख्याल से। तो ये जो है अनुसूचित क्षेत्र में नहीं है। तो ध्यान रखना है, जो पचासी विकास खंड है, पचासी आदिवासी पचासी आदिवासी विकास खंड, उनमें पांचवी अनुसूची लागू है। और जिले के हिसाब से पूछा जाए तो तेरह जिले, तेरह जिलों में से भी सात जिले पूर्णतः अनुसूचित, मतलब पांचवी अनुसूची लागू है। सात जिलों में पूर्णतः पांचवी अनुसूची लागू है। छह जिलों में ना कुछ क्षेत्र, छह जिले के कुछ क्षेत्र, या इसको हम बोल सकते हैं आंशिक रूप से पांचवी अनुसूची लागू है। तो यहां आपका उत्तर हो जाएगा एक दो तीन, एक दो तीन, तो द जो है यहां आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन से प्रकाशन छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रकाशित है? तो छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग आ, हमारे बापू ये है, इनका पहल है, समाधान की तलाश है, हमारे राम ये भी है। तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा एक दो तीन चार। अगला हम देखते हैं, अगला दिया है छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग की मासिक पत्रिका का नाम है। तो भाई अधिकतर जो cgpsc की तैयारी कर रहे हैं वो तो इसको बिल्कुल ही जानते होंगे, जनमन नाम से आता है ना, छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग की मासिक पत्रिका जनमन के नाम से। अगला क्वेश्चन है, सीता नदी वन अभ्यारण्य में जलाशय स्थित है, खालिस्तान जलाशय स्थित है। तो यहाँ पर देखिएगा ये जो सोंढुर नदी है ये सीता नदी वन अभ्यारण्य के मध्य से गुजरती है। तो ये सीता नदी कहाँ पर है? धमतरी में। तो आंसर होगा सोंढुर। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थित है? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, अचानक मार जो वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कि मुंगेली जिले में है, तो ये जो है बायोस्फीयर रिजर्व इसको घोषित किया गया है। ये देश का चौदहवें नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व है ना, जिसको 2005 में बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के मत्स्य पालन विभाग के अनुसार 2020-21 के लिए मत्स्य पालन एवं उत्पादन हेतु खालिस्तान सतह जलीय क्षेत्र उपलब्ध है। तो ये एक तरह से करंट का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर लिया गया है ये एक दशमलव पांच सौ साठ लाख हेक्टेयर, या फिर इसको बोलेंगे हम लोग 1580 लाख हेक्टेयर क्षेत्र जो है ना, ये मत्स्य पालन एवं उत्पादन हेतु इतना जो जलीय क्षेत्र उपलब्ध है। अगला क्वेश्चन है, गोदावरी सबरी मैदान की समुद्र सतह से औसत ऊंचाई कितनी है? गोदावरी सबरी मैदान ये कहां पर है भाई? गोदावरी सबरी मैदान तो हमारा छत्तीसगढ़ नीचे से कुछ ऐसा बनता है ना, ऐसा इस तरफ जो है अपना क्या है, बीजापुर जिला है इस तरफ, यहाँ पर दंतेवाड़ा जिला है और इस तरफ जो है सुकमा जिला, ये बस्तर जिला है। तो यहाँ पर जो है सबरी नदी प्रवाहित होती है और इस तरफ जो है गोदावरी नदी। तो ये वाला जो भाग है ना, ये कहलाता है गोदावरी सबरी का मैदान, इधर वाला भाग। तो ये जो है समुद्र सतह से लगभग लगभग 300 मीटर से कम है, मतलब बहुत ज्यादा ऊंचा नहीं है क्योंकि मैदान है भाई, तो 300 मीटर से कम इसकी ऊंचाई है, 300 मीटर से अधिक नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जशपुर नगर किस प्रकार की स्थलाकृति में बसा है? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। जो जशपुर क्षेत्र का नाम आता है तो पाट प्रदेश, तो जशपुर जो है पाट क्षेत्र में बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है, संचालनालय कृषि 2018 के अनुसार छत्तीसगढ़ में कृषि जोतों का औसत आकार खालिस्तान हेक्टेयर है। जो कृषि जोत है ना, उनका औसत आकार आपको बताना है। तो भाई इसका क्या आंसर है? तो एक दशमलव साठ हेक्टेयर, एक दशमलव साठ हेक्टेयर औसत कृषि जोत हमारे छत्तीसगढ़ में है। अगला क्वेश्चन है, ये भी करंट का ही क्वेश्चन है, संचालनालय कृषि 2018-19 के अनुसार निम्नलिखित को छत्तीसगढ़ के संदर्भ में सही संबंध बनाइए। तो मैं इसका सीधा आंसर बता दूंगा आप लोगों को, क्योंकि ऐसे बताना मेरे ख्याल से कोई मतलब उतना वो नहीं है। तो कुल बोया गया क्षेत्र का लिया गया है ये दूसरा नंबर, शुद्ध बोया गया क्षेत्र का लिया गया है ये, शुद्ध सिंचित क्षेत्र का ये लिया गया है चौथा, और कुल सिंचित क्षेत्र का ये, मतलब कि आपका जो कूट बनेगा दो तीन चार एक, दो तीन चार एक, ये जो है आपका कूट बनेगा। तो ये एक तरह से आर्थिक सर्वेक्षण का क्वेश्चन है ना, तो क्या कूट बना? दो तीन चार एक, दो तीन चार एक।
अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, वर्ष 2013 के संचालनालय कृषि छत्तीसगढ़ के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुल कृषक परिवारों की संख्या कितनी है? तो भाई हमारे छत्तीसगढ़ में कृषक परिवारों की संख्या आपको बताना है, तो इसका आंसर लिया गया है सैंतीस दशमलव छियालीस लाख कृषक परिवार हमारे छत्तीसगढ़ में निवास करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी संख्या है, हमारे छत्तीसगढ़ का बहुत बड़ी जनसंख्या जो है कृषि पर निर्भर है। तो यहां देखो सैंतीस लाख, लगभग लगभग साढ़े सैंतीस लाख परिवार कृषि पर निर्भर है। तो एक परिवार में अगर आप चार सदस्य भी जोड़ के चलते हो तो बहुत बड़ा आंकड़ा निकलेगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना एन ए आई एस, अंग्रेजी में क्या होगा ये, नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम कब से प्रारंभ किया गया था? तो ये कब से प्रारंभ किया गया है भाई रा, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना? तो ये ना 1999-2000 से ये योजना शुरू की गई है। तो ऐसे जो काफी पहले से चली आ रही है ना, वैसे चीजों को भी पूछा जाता है। जैसे कि मैंने पीछे किसी वीडियो में पूछा था टोनही प्रताड़ना अधिनियम कब पारित किया गया था। ऐसे ही काफी सारी चीजें ना जो अधिनियम है या फिर कोई अच्छी योजना है या फिर कोई भी चीज जो काफी पहले हो चुका है उसके बारे में भी पूछा जाता है। तो वैसे चीजों को आप लोग देखिएगा, उतना ज्यादा भी नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है उनको ही। अगला दिया है असत्य कथन है, तो इनमें से असत्य कथन कौन सा है ये देखते हैं। पवई जलप्रपात बलरामपुर जिले में है, ठीक है। ये तीरथगढ़ जलप्रपात सबसे ऊंचा है, बस्तर जिले के कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है और ये सबसे ऊंचा है। अगला दिया है चित्रकूट जलप्रपात सबसे चौड़ा है, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसको तो भाई भारत का नियाग्रा कहा जाता है, जो कि बस्तर जिले के इंद्रावती नदी में स्थित है। उसके बाद दिया है रक्सगंडा जलप्रपात हसदेव नदी में है। भाई रक्सगंडा जलप्रपात रिहंद नदी में है। कहां पर है? रिहंद नदी में, और ये मेरे ख्याल से आ, <clears throat> सूरजपुर जिले में पड़ता है शायद। और हसदेव हसदेव नदी में ना अमृत धारा जलप्रपात है, तो रक्सगंडा रिहंद नदी में है। तो यही आपका सुमेलित नहीं है, मतलब असत्य है। अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए। तो देखते हैं भाई, कथनों को पढ़ लेते हैं। तो पहला कथन दिया हुआ है, भारत के कुल खनिज उत्पाद का 13.7% छत्तीसगढ़ में प्राप्त होता है, तो ये बिल्कुल सही है। भारत के कुल कोयला उत्पादन में लगभग इक्कीस दशमलव इकचालीस इक्कीस दशमलव इकचालीस प्रतिशत के साथ छत्तीसगढ़ प्रथम स्थान पर है, ये भी ठीक है। तो यहाँ दोनों कथन सही है, तो आपका उत्तर हो जाएगा दोनों सत्य हैं। अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ के अधिकांश जिलों के सॉरी छत्तीसगढ़ के अधिकांश जिलों में लिंगानुपात 1000 से अधिक है, तो निम्न में से कौन सा जिला इनमें शामिल नहीं है? तो देखिएगा वर्ष 2011 का जो जनगणना है ना, जनगणना 10 साल में एक बार होता है। अभी कोरोना के चलते सब कुछ मतलब हो नहीं पा रहा है। तो जो 2011 का जनगणना है उससे क्वेश्चन अभी भी पूछे जा रहे हैं, तो आप इसको बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा। 2021 में जितने भी एग्जाम हुए हैं ना, उनमें 2011 के जनगणना से प्रश्न बने हैं। तो देखते हैं भाई, लिंगानुपात 1000 से अधिक है और कौन सा इसमें शामिल नहीं है, ये बोल रहा है। लिंगानुपात मतलब कि प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या। तो अगर हम शुरू से देखें मुंगेली की बात करें तो इसका जो है 974 है और यही जो है ना इसमें शामिल नहीं है, मतलब 1000 से कम है। तो यही आपका उत्तर हो जाएगा मुंगेली 974। प्रति हजार पुरुषों में 974 महिलाएं हैं, कहां? मुंगेली जिले में। बाकी का भी देख लेते हैं। जसपुर में 1005 है, मतलब कि जसपुर में प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या 1005 है। उसके बाद धमतरी का है 1010, कोंडागांव का अच्छा खासा है 1033। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में लिंगानुपात सबसे अधिक है, मतलब कि किस जिले में प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या सर्वाधिक है, ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। अभी आप लोग जो वीडियो को पॉज करिए, इसका आंसर दीजिए, नहीं पता है तो बाद में खोजिएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए। तो पढ़ लेते हैं भाई, जनगणना 2011 में भारत की जनसंख्या वृद्धि दर में कमी आई है। क्या बोल रहा है कि जनगणना 2011 में भारत की जनसंख्या वृद्धि दर में कमी आई है। तो देखिएगा, जो जनगणना होता है वो 10 साल के आंकड़े इकट्ठे करके किए जाते हैं ना। तो 2011 में जो जनगणना हुआ था उसमें पिछली जो जनगणना थी, पिछली जनगणना कब हुई थी? 2001 में। तो 2001 की तुलना में 2011 में जनसंख्या वृद्धि दर में कमी आई है। तो बोल रहा है ये बिल्कुल सही है। देखिएगा, वर्ष 2001 में जब जनगणना हुआ था तो उस समय जनसंख्या वृद्धि दर कितना था? 21.5% भारत में। वहीं 2011 के जनगणना में ये जो है घट करके हो गया 17.6%। मतलब कि वर्ष 1991 से 2001 के बीच हमारे भारत की जो आबादी है ना 21.5% बढ़ी। वहीं वर्ष 2001 से लेकर के 2011 तक हमारे देश की आबादी 17.6% बढ़ी। तो इसमें जो है आप देखेंगे अगर डिफरेंस तो लगभग लगभग मोटा माटी 4% की कमी देखने को मिली है, तो इसको ध्यान रखेंगे। उसके बाद बोल रहा है जनगणना 2011 में छत्तीसगढ़ की जनसंख्या वृद्धि दर में वृद्धि हुई है, तो ये सही है। इधर वाला कथन भी देखिएगा, छत्तीसगढ़ में ना 2001 में जो जनसंख्या वृद्धि दर थी वो थी 17.6% और यही चीज जो है बढ़ करके 2011 में कितना हो गया, तो सॉरी सॉरी 17.6 नहीं, ये 18 है, अट्ठारह है, अट्ठारह दशमलव छह प्रतिशत, माफी चाहूंगा, अट्ठारह दशमलव छह प्रतिशत, या इसको हम लोग सात कर लेते हैं, सड़सठ कर लेते हैं, अट्ठारह दशमलव सड़सठ प्रतिशत, अट्ठारह दशमलव सड़सठ प्रतिशत दो हज़ार एक में और 2011 में बाईस दशमलव छह प्रतिशत। तो छत्तीसगढ़ में जनसंख्या वृद्धि दर में वृद्धि देखने को मिली है। तो यहाँ दोनों कथन सही है, ये आपका उत्तर होगा स। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कोरिया जिले में कौन सा स्थल अशोककालीन मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर होगा कोटाडोल, कोटाडोल। नेक्स्ट है, भोंगापाल किसके लिए जाना जाता है? इसका भी जिक्र मैंने शायद कुछ ही दिन पहले किया है। तो ये बौद्ध विहार के लिए जाना जाता है, बौद्ध धर्म से संबंधित प्राचीन स्थल है भोंगापाल, कोंडागांव जिले में है। अगला क्वेश्चन दिया है, सुमेलित करने को बोल रहा है, एक तरफ औद्योगिक केंद्र दिया है, दूसरे तरफ जिला दिया हुआ है। तो देख लेते हैं भाई, इस तरह के क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं औद्योगिक केंद्र के बारे में, तो अधिकतर इसी टाइप से पूछा जाता है कि कौन सा औद्योगिक केंद्र किस जिले में है, इस टाइप से, और कौन सा नया पुराना है, ऐसे भी। तो देखिएगा, हरिन छपरा कवर्धा जिले में, कबीरधाम। नैनपुरा, ये भाई ये तो सीधा सीधा यही जाएगा, सरगुजा जाएगा, अंजनी जाएगा बिलासपुर में, उस बाद जोरा तराई ये राजनांदगांव में। तो आपका क्या उत्तर बन रहा है? चार चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, ये जो है आपका उत्तर बनेगा। चार तीन, सॉरी, चार दो, चार दो तीन एक, चार दो तीन एक ये। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्नलिखित अभिलेखों एवं संबंधित शासकों के नामों को सुमेलित कीजिए। तो करते हैं भाई सुमेलित। तो जो कुरुद अभि कुरुद ताम्रपत्र है, इसका संबंध है नरेंद्र से, कुरुद ताम्रपत्र। उसके बाद सिरपुर लक्ष्मण मंदिर शिलालेख, तो ये शिवगुप्त बालार्जुन, महाशिवगुप्त बालार्जुन, उनसे संबंधित है, सिरपुर लक्ष्मण मंदिर में शिलालेख मिला है। उसके बाद बारसूर शिलालेख, ये जगदेक भूषण, तो ये ना क्वेश्चन पेपर में जैसा लिखा था मैंने सेम वैसे लिखा, ये ना जगदेव भूषण है, जगदेव भूषण, जगदेव भूषण जो बस्तर का छिंदक नागवंशी शासक था, तो बारसूर शिलालेख। उस वक्त कोटगढ़ शिलालेख ये पृथ्वीदेव द्वितीय से संबंधित है। तो क्या कूट बन रहा है भाई? तीन एक दो चार, तीन एक दो चार जो है आपका कूट बन रहा है, तीन एक दो चार ये। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, बिंबाजी के संदर्भ में निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए। बिंबाजी मराठा शासक थे हमारे छत्तीसगढ़ में, पहले मराठा शासक। तो पहला कथन दिया है, बिंबाजी छत्तीसगढ़ से प्राप्त भू राजस्व का कोई हिस्सा नागपुर नहीं भेजते थे, तो ये बिल्कुल सही है। देखो क्या था कि बिंबाजी भोसले को ना, जब उनके जो पिता थे, बिंबाजी भोसले के पिता रघु, रघुजी प्रथम, जब उनकी मृत्यु हो गई तो रघुजी प्रथम का जो साम्राज्य था, नागपुर का भोसला साम्राज्य, तो वो जो है ना उनके बच्चों में बांट दिया जाता है। तो जो छत्तीसगढ़ का क्षेत्र था वो बिंबाजी को मिला। तो ये बिंबाजी भोसले छत्तीसगढ़ के एक तरह से स्वतंत्र शासक थे। तो भाई ये क्यों भेजेंगे? हाँ, एक तरह से अधीनता मानते थे नागपुर के, लेकिन कोई भी राजस्व नहीं भेजा जाता था, तो ये सही है। अगला दिया है बिंबाजी ने छत्तीसगढ़ में कमाविसदारों की नियुक्ति की। तो देखो कमाविसदार कौन होता था? कमाविसदार तो परगना का प्रमुख होता था, परगना का प्रमुख होता था कमाविसदार। और ये जो परगना है इसकी शुरुआत किसने की थी? तो बिंबाजी के बाद, बिंबाजी की जब मृत्यु हुई तो उसके बाद जब छत्तीसगढ़ में सूबा शासन हुआ और एक विट्ठल राव दिनकर नामक व्यक्ति जब छत्तीसगढ़ का सूबेदार बनकर के आया तो उसने जो है छत्तीसगढ़ में परगना पद्धति की शुरुआत की और परगना का प्रमुख होता था कमाविसदार। मतलब कि बिंबाजी भोसले के टाइम पर परगना ही नहीं था तो कमाविसदार कहां से होगा? तो ये गलत है। तो यहां केवल और केवल कथन एक सही है। तो आ, क्या बोल रहा है, एक एवं दोनों दोनों सही है, गलत है। आ, सिर्फ एक गलत है, सिर्फ एक गलत है। तो पहला वाला गलत नहीं, पहला वाला सही है ना, तो ये गलत है। सिर्फ दो गलत है, हाँ ठीक है, सिर्फ दो गलत है। ये एक, अच्छा यही आपका उत्तर हुआ, सिर्फ दो गलत है, क्योंकि यहां पर दोनों को गलत बोल रहा है ना। तो देखो ऑप्शन कुछ इस तरह से दिया है, बिल्कुल कंफ्यूज किए टाइप का है ना, तो सिर्फ दो गलत है, पहला वाला सही है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, परलकोट के विद्रोह के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला दिया है अ, अंग्रेजों व मराठों के विरुद्ध 24 दिसंबर 1824 को परलकोट में आदिवासी एकत्र हुए। ये ये बिल्कुल सही है। मैंने परलकोट विद्रोह पर एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, क्योंकि परलकोट विद्रोह से ना काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी मैं जो अपना भूमकाल विद्रोह है उससे भी काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो मैं उस पर भी वीडियो लेकर के आऊंगा। तो आप लोग परलकोट विद्रोह वाला वीडियो जरूर देखिएगा, क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। दूसरा दिया है बस्तर के प्रभारी सुपरिटेंडेंट ने चांदा के कैप्टन पीयू से सहायता मांगी। ये भी बिल्कुल सही है, चांदा के कैप्टन पीयू से जो है सहायता मांगी गई। अगला दिया है 20 जनवरी 1825 को परलकोट में गेंद सिंह को फांसी पर लटका दिया गया। ये भी बिल्कुल सही है, उनके ही निवास स्थल के सामने उनको जो है मृत्युदंड दिया गया। अगला दिया है दीवान कालिंदर सिंह ने इस विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो भाई इस समय इसका रोल शुरू नहीं हुआ था, गलत है ये, तो आपका उत्तर हो जाएगा द। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, माधवराव सप्रे द्वारा संपादित हिंदी केसरी के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो भाई हिंदी केसरी के विषय में ना मैंने पिछले किसी वीडियो में, जो सुबह वाला वीडियो है या फिर मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, अच्छा खासा मैंने जिक्र किया था कि इसके जो प्रकाशक थे, संपादक थे, माधवराव सप्रे जी थे, और ये जो है ना मूलतः बाल गंगाधर तिलक जी द्वारा मराठी भाषा में प्रकाशित केसरी का हिंदी अनुवाद था, जो कि 1907 में नागपुर से प्रकाशित होना आरंभ हुआ था। तो देखते हैं इसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। तो हिंदी केसरी का प्रकाशन नागपुर से किया गया, ये ये सही है पहला वाला। अगला दिया है इसमें स्वदेशी आंदोलन का प्रचार किया गया। देखो जो अपने आ, तिलक जी थे वो स्वदेशी आंदोलन से जुड़े हुए थे और मराठी भाषा अपनी जो पत्रिका थी केसरी, उसमें जो है अच्छा खासा लिखते थे, तो उसी का हिंदी में अनुवाद होता था। तो यहां पर स्वदेशी का प्रचार होता था। अगला दिया है इसके संपादक मंडल में वामन राव लाखे भी थे, तो ये यहां पर गलत है, ये यहां पर शामिल नहीं थे। आखिरी भी देख लेते हैं, इस, इस पत्र में देश की दुर्दशा नामक एक लेख छपा था, तो ये बिल्कुल सही है। और इसके लिए तो भाई तिलक जी को मेरे ख्याल से आ, काफी मतलब उन पर कार्यवाही भी हुई थी, उनको जेल भी हुआ था, इसी के कारण है या कैसे, थोड़ा सा मैं डाउट हूं। अच्छा हाँ, वो जो है ना कुछ बम गोला जो अपने प्रफुल्ल चाकी, आ, क्या कहते हैं, प्रफुल्ल चाकी और उनके साथ एक कौन थे, उनका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, मतलब रिकॉल नहीं कर पा रहा हूं। उन्होंने मुजफ्फरपुर के जो एक पुलिस अधिकारी उसकी हत्या कर दी थी ना, पुलिस अधिकारी नहीं जज मजिस्ट्रेट, उसकी हत्या कर दी थी, उनको फिर बाद में फांसी दे दिया गया था। खुदीराम बोस, खुदीराम बोस को फांसी दे दिया गया था, प्रफुल्ल चाकी ने सुसाइड कर लिया। तो ऐसा कहा जाता है कि जो तिलक जी थे उन तिलक जी के लेखों को पढ़कर ही वो दोनों जो है उतने ज्यादा उत्साहित हो गए थे और वैसा काम किया था, ऐसा आरोप लगाया गया था तिलक जी के ऊपर। तो तिलक जी का ही ये सब लेख था, देश की दुर्दशा, बम गोले का रहस्य, तो ये सारा कुछ जो है जो अपने हिंदी केसरी है उसमें भी अनुवादित होकर के प्रकाशित होता था। तो ये बिल्कुल सही दिया है। तो यहां पर स जो है यहां आपका उत्तर होगा, ये जो है सही नहीं है, तो यही आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, रायपुर बार एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष हुई? यहां पर स होगा, किस वर्ष हुई? तो रायपुर बार एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष हुई थी भाई? तो 1882 में रायपुर बार एसोसिएशन, जो वकील लोग हैं ना उनके लिए। अगला क्वेश्चन है, जनपद पंचायत एवं जिला पंचायत के वार्षिक लेखा एवं प्रशासकीय रिपोर्ट के संबंध में क्या सही नहीं है? तो जनपद पंचायत, पंचायती राज से क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। हालांकि cgpsc का जो प्रीलिम्स का एग्जाम है ना, जो लास्ट ईयर जो एग्जाम हुआ था 2021, फरवरी 2021 में जो एग्जाम हुआ था, उसमें जो है ना पंचायती राज से एक भी क्वेश्चन नहीं था। उसके पहले जो फरवरी 2020 में हुआ था उसमें मेरे ख्याल से दो या तीन क्वेश्चन थे, लेकिन आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि सिलेबस में है। आ, लेकिन cgpsc ने जो दूसरी परीक्षाएं ली है ना 2021 में, उसमें पंचायती राज से भर भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखते हैं इस वाले क्वेश्चन को। तो जनपद पंचायत एवं जिला पंचायत के वार्षिक लेखा एवं प्रशासकीय रिपोर्ट के संबंध में क्या सही नहीं है, तो देखते हैं। तो पहला दिया है, यह रिपोर्ट प्रति वर्ष 15 जून तक प्रस्तुत करना होता है, ठीक है। ये इस रिपोर्ट को जनपद पंचायत एवं जिला पंचायत की बैठकों में प्रस्तुत किया जाता है, ये भी सही है। इसे हिंदी एवं अंग्रेजी में प्रकाशित करना होता है, तो ऐसा कोई भी नियम नहीं है। जो हिंदी में ही ये जो है होता है। इसे संबंधित कार्यालयों जैसे कि जनपद पंचायत, जिला पंचायत के सूचना पटल पर चस्पा करना होता है। चस्पा का मतलब होता है, आप लोगों ने आ, सरकारी जो भी आदेश कागज जो भी जारी होता है उसमें चस्पा दिया हुआ था, इसका मतलब होता है चिपकाना। जो सूचना पटल होता है ना उसमें लगा दिया जाता है, या तो पिन लगा करके या फिर फेविकोल से, जैसा भी वहां पर लगा दिया जाता है, उसी को बोला जाता है चस्पा करना, चस्पा किया जाना। तो यहाँ जो स है ये आपका उत्तर होगा, मतलब वो जो है सही नहीं है स। अगला क्वेश्चन है, ग्राम सभा की बैठकों के संबंध में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ग्राम सभा की बैठक, तो भाई ग्राम सभा की वर्ष में छह बैठक होना अनिवार्य है, जिनमें से एक होता है चौबीस तेईस जनवरी को, छब्बीस जनवरी के पहले, उस पर चौदह अप्रैल भीमराव अंबेडकर जी का जन्मदिवस होता है, इस दिन भी होना अनिवार्य है। दो अक्टूबर को भी होना अनिवार्य है। इसके अलावा इसके अलावा और तीन जो है ना, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं कंफर्म नहीं हूं सच बताऊं तो। 20 जुलाई को जो है नहीं होता है, एक मेरे ख्याल से जून में होता है और शायद सितंबर सितंबर में नहीं, एक दिसंबर में होना चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और कब कब होता है। तो 20 जुलाई को नहीं होता है ग्राम सभा की बैठक। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानबे की धारा एक सौ उनतीस ख के अनुसार ग्राम सभा की बैठकों की गणपूर्ति में महिलाओं का प्रतिशत कुल सदस्यों का कम से कम कितना होता है? तो भाई कितना होना चाहिए? तो एक बटा तीन, मतलब कि एक तिहाई महिलाओं की उपस्थिति होना आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, किसी ग्राम पंचायत के सरपंच के पद की आकस्मिक रिक्ति हो जाने के बाद पंचायत का विशेष सम्मेलन कौन बुलाता है? मान लो किसी भी कारणवश पंचायत का जो सरपंच है उसका पद जो है आकस्मिक रूप से आ, मतलब खाली हो जाए, मतलब वो त्यागपत्र दे दे या फिर उसकी मृत्यु हो जाए, कुछ भी हो जाए, वो जो है पद खाली हो जाए, तो इसका आंसर लिया गया है पंचायत सचिव जो मीटिंग बुलाएगा। ये cgpsc का आंसर मैं बता रहा हूं। अगला क्वेश्चन दिया है, उप सरपंच बनने के लिए निम्नलिखित योग्यताओं में कौन सा गलत है? तो उप सरपंच बनने के लिए उप सरपंच कौन बनता है? कोई भी एक उप सरपंच जो कोई भी पंच है ना, पंच, वही उप सरपंच बनेगा। एक पंच को उप सरपंच बनाया जाता है। तो देखो मतलब अलग से उप सरपंच के लिए मतदान नहीं होता है, जनता द्वारा नहीं चुना जाता है, जनता द्वारा चुने गए पंचों में से सरपंच चुना जाता है। तो पहला दिया है आवेदक संसद या विधानसभा का सदस्य न हो, सही है ये। ऐसे आवेदक को पंचायत में भू संपत्ति अवश्य हो। क्या बोल रहा है? ऐसे आवेदक को पंचायत में भू संपत्ति, नहीं ऐसा नहीं है, ये ये गलत है, यही आपका उत्तर है। मतलब क्या बोल रहा है, पंचायत में भू संपत्ति मतलब उसके पास जमीन जायदाद होना चाहिए, नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, किसी के पास नहीं भी है तो भी वो बन सकता है। बस गांव का जो भी वोटर आईडी में उसका नाम वगैरह होना चाहिए। जो ऊपर बोल रहा है ना विधानसभा लोकसभा का सदस्य न हो, अगला हम लोग देख लेते हैं, ऐसा आवेदक किसी कोऑपरेटिव समिति का अध्यक्ष या उपाध्यक्ष ना हो, ये भी सही है। आवेदक पंच बनने की योग्यता रखता हो, भाई पंच बनने की योग्यता रखता होगा तभी तो वो पंच बना होगा ना, तो यहाँ ब जो है आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत की निम्नलिखित स्थायी समितियों तथा उनके सचिवों के नाम सुमेलित कीजिए। जो स्थायी समितियां होती है ना, उनके सचिव कौन होते हैं ये आपको बताना है। तो देखो पहला दिया है सामान्य प्रशासन समिति, तो सामान्य प्रशासन समिति का सचिव कौन होता है? जो ग्राम सचिव होता है ना, ग्राम पंचायत का सचिव वही। उसके बाद दिया है शिक्षा स्वास्थ्य एवं समाज कल्याण समिति, शिक्षा स्वास्थ्य एवं समाज कल्याण समिति का सचिव कौन होता है? तो ग्रामीण ग्रामीण विकास विभाग के सहायक विकास विस्तार अधिकारी, सहायक विकास विस्तार अधिकारी, ये मेरे ख्याल से एडीओ होता है क्या? सहायक विकास विस्तार अधिकारी एडीओ को बोला जाता है क्या? आप लोग मुझे बताइएगा। एक बार 2017 में हुआ था ना एडीओ का एग्जाम। तो ये शिक्षा स्वास्थ्य एवं समाज कल्याण समिति, इसका जो सचिव होगा कौन होगा? ग्रामीण विकास विभाग के सहायक विकास विस्तार अधिकारी। अगला दिया है तीसरा, आ, मतलब सी, सी दिया है कृषि पशुपालन एवं मत्स्य पालन समिति, तो इसका सचिव होता है कृषि विस्तार अधिकारी या फिर सहायक चिकित्सा अधिकारी। उसके बाद अगला दिया है राजस्व तथा वन समिति, राजस्व तथा वन समिति का जो सचिव होगा ना वो होगा पटवारी अथवा वन रक्षक, पटवारी और वन रक्षक। तो यहां पर आपका कूट क्या बन रहा है, चार तीन दो एक, उल्टा बन रहा है ना, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ये जो है आपका कूट बन रहा है, मतलब कि ये जो अ है ये आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जनपद पंचायत की बैठकों का आयोजन करता कौन होता है? जनपद पंचायत की बैठकों का आयोजन करता तो भाई मुख्य कार्यपालन अधिकारी, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं मुख्य कार्यपालन अधिकारी को? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बोलेंगे क्या, सीईओ? बताइए आप लोग कमेंट में। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, पंचायती राज से है अगला क्वेश्चन भी, तो देखते हैं काफी कुछ दिया है। जनपद पंचायत विभिन्न प्रकार की योजनाओं एवं रिपोर्ट तैयार करने के लिए उत्तरदायी होती है। मतलब देखो जो जितने भी मतलब विकास संबंधी काम होते हैं और क्या कहना चाहिए जो आ, कुछ भी मतलब होता है ना, जैसे कोई विपत्ति पड़ गई तो ऐसे समय में भी जो योजना वगैरह तैयार होता है तो वो जनपद पंचायत स्तर पर ही अधिकतर होता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा कार्य जनपद पंचायत संपादित नहीं करती है, ये आपको बताना है। तो देखो राज्य सरकार या जिला पंचायत द्वारा आर्थिक विकास है, ये विकास नहीं है, आर्थिक विकास। तो राज्य सरकार या जिला पंचायत द्वारा आर्थिक विकास तथा सामाजिक न्याय से संबंधित प्रदत्त योजनाओं से संबंधित वार्षिक योजना तैयार करना। तो राज्य सरकार और जिला पंचायत द्वारा जो भी मतलब विकास संबंधी कार्य होगा, आर्थिक विकास हो, सामाजिक न्याय संबंधी, ये सब के लिए योजना तैयार करना। अगला दिया है जनपद पंचायत के क्षेत्राधिकार के अधीन आने वाले समस्त ग्राम पंचायतों से संबंधित समेकित वार्षिक योजना तैयार करना, ये भी इसका काम है। अगला दिया है क्या है, काम एवं विकास योजनाओं से संबंधित योजना जो किसी जनपद पंचायत, ये किसी है, किसी जनपद पंचायत के फंड से संचालित हो, तो ये भी जो है है इसका काम। अगला दिया है केंद्र सरकार द्वारा प्रदत्त वार्षिक योजनाओं के क्रियान्वयन के संबंध में, तो ये गलत है, ये इसका काम नहीं है। ये मेरे ख्याल से शायद जिला पंचायत का होना चाहिए या किसका होना चाहिए, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो इसका उत्तर होगा द। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सूची एक को सूची दो से आ, कीजिए, अच्छा सुमेलित कीजिए, यहाँ पर सुमेलित आना था, तो मतलब सुमेलित करना है आपको। तो एक तरफ जो है गीत वगैरह दिया है और दूसरा जो है किसके द्वारा, तो देखो पंथी गीत, पंथी गीत जो है हमारे सतनामी समाज का प्रसिद्ध नृत्य गीत है। उसके बाद रैला गीत, रैला गीत मुरिया जनजाति में का गीत है। बांस गीत ये जो है राउतों का प्रसिद्ध गीत है। उसके बाद दिया है सुआ गीत, तो भाई प्रमुखतः गोंड स्त्रियों का गीत है सुआ गीत। तो क्या कूट बनेगा आपका, एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, यही बनेगा ना, एक चार दो तीन, एक चार दो तीन ये। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, घड़वा शिल्प बनाया जाता है। घड़वा शिल्प, देखो घड़वा शिल्प का नाम आता है तो कोंडा गांव, ध्यान रखेंगे, कोंडा गांव, कोंडा गांव। एक शिल्पकार का नाम याद रखेंगे जयदेव बघेल। अभी भी इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, हालांकि इनका निधन हो चुका है, लेकिन इन्होंने जो है ना घड़वा शिल्प को काफी प्रसिद्धि दिलवाई, कोंडा गांव से थे। तो इसमें जो है ना घड़वा शिल्प में पीतल का प्रयोग होता है, कांसा का प्रयोग होता है, रांगा का प्रयोग होता है, लोहे का प्रयोग नहीं होता है। तो यहां आपका जो है आंसर हो जाएगा एक दो तीन ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनगणना 2011 की जनसंख्या के आधार पर छत्तीसगढ़ की निम्नलिखित जनजातियों को आरोही क्रम में सजाइए। आरोही मतलब आ, कम से ज्यादा, न्यूनतम से अधिक। तो देखते हैं, तो गोंड जनजाति भाई ये तो सबसे अधिक है, इसकी जनसंख्या गोंड की सबसे अधिक है। अगर हम ऐसा बना लेते हैं तो इधर से शुरू होगा आरोही, इधर से शुरू होगा आरोही, तो गोंड जो है यहां पर होगा, तो ये टॉप में हम लोग एक कर लेते हैं गोंड। हाँ, उसके बाद जो है ना, अगर हम लोग नीचे से देखें तो जो बैगा है ये सबसे कम है, लगभग नवासी हजार के आसपास। तो यहां पर तीन हम लोग लिख लेते हैं बैगा, बैगा सबसे कम है, सॉरी बैगा, बैगा नहीं, यहां पर कमार आएगा, माफी चाहूंगा, कमार आएगा, कमार, कमार जो है सबसे कम है, कमार जो है ये सबसे कम है। उसके बाद दूसरे नंबर में जो है बैगा का स्थान आएगा, दूसरे नंबर में बैगा का स्थान, अ, अरे तीसरा, तीसरा ही है ना, बैगा तीसरा है। उसके बाद चौथे, आ, सॉरी, जो कमार है ये सबसे नीचे, कमार सबसे कम है, उसके बाद जो है बैगा, उसके बाद आएगा आपका कंवर, फिर सबसे टॉप में गोंड। तो यहां ध्यान रखेंगे कि जो कमार है सबसे कम जनसंख्या, फिर बैगा, फिर कंवर, फिर गोंड। तो आपका क्या उत्तर बन जाएगा, दो तीन चार एक, दो तीन चार एक। तो आरोही मतलब कम से ज्यादा, तो दो तीन चार एक ये जो है आपका उत्तर होगा, दो तीन चार एक। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ में सिरपुर एक प्रमुख बौद्ध स्थल है, तो बिल्कुल सही है। प्राचीन समय में यहाँ पर ये जो है ना बौद्ध धर्म संबंधी शिक्षा केंद्र हुआ करता था। अगला दिया है राम झरना बस्तर में स्थित है। राम झरना जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है ये रायगढ़ जिले में है राम झरना। आप लोग मुझे करेक्ट करिएगा, वैसे मुझे रायगढ़ ही लग रहा है राम झरना। तो यहाँ केवल एक ही उत्तर सही है, मतलब पहला वाला ही सही है। तो पहला कथन क्या बोल रहा है, कथन एक सही है तथा कथन दो सही नहीं है, तो यही आपका उत्तर होगा। अगला हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित साहित्यकारों को उनके जन्म वर्ष के आधार पर आरोही क्रम में सजाइए। तो आरोही अवरोही ये आप ध्यान में रखिएगा। तो आरोही मतलब आ, कैसे लगाना है, जो सबसे पहले, मतलब सबसे पहले मतलब न्यूनतम से अधिक, तो जो सबसे पहले पैदा हुए होंगे वो सबसे पहले आएंगे और जो सबसे बाद में पैदा हुए होंगे वो सबसे आखिरी में आएंगे। तो यहां पर देखिएगा पंडित सुंदरलाल शर्मा, पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यासी में। कब? अठारह सौ इक्यासी में। दूसरे नंबर में आएंगे अपने बंसीधर पांडे जी, अठारह सौ बयानबे इनका जन्म वर्ष। उसके बाद आएंगे द्वारिका प्रसाद तिवारी, जिनको विप्र भी बोला जाता है ना, तो इनका जो जन्म है उन्नीस सौ आठ में हुआ था। उसके बाद हेमनाथ यदु, ये बहुत बाद के हैं, उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में इनका जन्म हुआ है। तो आपको जो है कम से ज्यादा की ओर जाना है, तो सबसे कम ये मतलब सबसे पुराने अठारह सौ इक्यासी वाले सुंदरलाल शर्मा जी दो, उसके बाद बंसीधर पांडे, उसके बाद द्वारिका प्रसाद तिवारी, उसके बाद फिर हेमनाथ यदु। तो दो चार तीन एक ये जो है आपका उत्तर होगा, दो चार तीन एक, ये है ना दो चार तीन एक। अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, गोरिया खेत के करिया बीज। गोरिया खेत के करिया बीज ये एक तरह का जनौला है, पहेली। तो भाई पेपर और सिहाई, जो पेपर है, जो अपना ये जो है ना, ये जिस पर मैं लिख रहा हूं वो गोरिया खेत है, और जिससे मैं ये चल रहा है ये करिया बीज है, इस टाइप से। तो गोरिया मतलब गोरा, सफेद, करिया मतलब काला, <clears throat> पेपर और सियाही। अगला क्वेश्चन है, अरपा पैरी के धार महानदी है अपार, राज्य गीत के रचयिता कौन है? तो भाई इसको जो है हमारे छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ का राज्य गीत घोषित किया गया है, और जो भी शासकीय कार्यक्रम होंगे, सरकारी कार्यक्रम होंगे, तो उसके आरंभ में जब कार्यक्रम शुरू होगा तो फिर इस गीत को बजाया जाएगा, क्योंकि ये हमारे राज्य का राजकीय गीत है। अगर आप इसको सुनेंगे ना तो अपने आप में आपको पूरा छत्तीसगढ़ का एक तरह का भ्रमण हो जाएगा और छत्तीसगढ़ का जिस तरह से महिमा मंडन किया गया है ना वो काफी मतलब अच्छा है, इसमें स-, अ, किसी भी क्षेत्र को छोड़ा नहीं गया है। तो काफी मतलब अच्छा गीत है। पूरा हमारा जो छत्तीसगढ़ है उसको एक पूरा बता देता है कि हमारे छत्तीसगढ़ में क्या है, कैसा है, सब कुछ को यहाँ पर लिया गया है। तो भाई इसके रचयिता कौन है? डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा, इन्होंने जो है इसकी रचना की है। डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा के संदर्भ में याद रखना कि ये जो है स्वामी आत्मानंद जी के छोटे भाई थे और मैंने पीछे किसी वीडियो में बताया था कि इनका जन्म जो है, अ, गांधी जी के सेवाग्राम स्थित जो सेवाग्राम, अ, वर्धा आश्रम है ना, वहां पर इनका जन्म हुआ था। तो ऐसी चीजें पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अ, सुमेलित करने को बोल रहा है। एक तरफ जो है ना छत्तीसगढ़ी, पता नहीं ये कहावत है, जनउल्ला क्या है, लोकोक्तियां हैं जहां तक मेरे ख्याल से, तो इसका जो है आपको इधर मिलान करना है सही जो भी अर्थ है। तो पहला दिया है खोड़ोरो खोड़ोरो खोड़री, अ, खोड़ोरो खोड़ोरो खोड़ोरी, अ, छह आखी तीन बोडरी, तो ये दिया हुआ है। तो यहां पर जो इसका जो आंसर है वो है खोड़ोर खोड़ोर खोड़री, इसका आंसर लिया गया है। अ, देखो यहां क्या बोल रहा है, खोड़ोर खोड़ोर खोड़री, छह आखी, छह मतलब ये सिक्स, आखी मतलब आंख, छह आंख तीन बोडरी, छह आंख और तीन बोडरी, बोडरी मतलब होता है नाभि, तो छह आंख और तीन नाभि। और यहां क्या बोल रहा है, खोड़ोर खोड़ोर खोड़ोरी, तो इसका उत्तर होगा, अ, ये दो बैल और एक आदमी, मतलब कि एक जो किसान है जो खेत में हल जोत रहा है दो बैलों के साथ, तो दो बैलों के चार आंख, किसान के दो आंख, टोटल कितने आंख हो गए, छह आंख। और जो नाभि बुडरी नाभि, किसान का एक नाभि और बैल लोग का दो, एक एक नाभि, तो तीन नाभि, तो ये जो है ये हो जाएगा। एक बार फिर से पढ़िए, पढ़ने में बड़ा मजेदार लग रहा है। खोड़ोर खोड़ोर खोड़ोरी, छह आंखी तीन बोडरी, तो दो बैल और एक आदमी। अगला दिया है छिदक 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 फूल धारा राजा होइन मुजुर तभी न मिलिस छिदक फूल। इसका मतलब मुझे नहीं मालूम, मतलब उत्तर मालूम है क्योंकि जो आंसर मुझे मिला उसके हिसाब से, लेकिन इसका जो व्याख्या है मैं वो नहीं कर पाऊंगा। अगर आप में से किसी को मालूम है तो आप कीजिएगा, बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो इसका जो आंसर लिया गया है गुल्लर फूल, जो गुल्लर का फूल होता है ना गाँव में आप लोगों ने देखा होगा गुल्लर का फूल, तो इसको बोल रहा है छिदक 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 फूल धारा राजा होइन मुजुर, हाँ, मुजुर मतलब मेरे ख्याल से मजदूर होगा क्या, तभी न मिलिस छिदक फूल। तो इसका व्याख्या अगर किसी को मालूम हो तो जरूर बताइएगा। अगला दिया है लबरा देवता औ खरी के अठवाही, लबरा देवता औ खरी के अठवाई। देखो लबरा का मतलब होता है झूठा, देवता मतलब देवता, तो लबरा देवता मतलब झूठा देवता, इस तरह से बोला गया। खरी के अठावही, इसका भी थोड़ा सा मैं व्याख्या नहीं कर पा रहा हूं। तो इसका जो आंसर लिया गया है वो है झूठा देवता। अगर आप लबरा देवता समझ गए तो झूठा देवता आप आराम से मिला लोगे। तो झूठा देवता और उसके लिए खली का नैवेद्य।
खली का नैवेद्य मतलब कुछ अच्छा चीज चढ़ाना, ऐसा कुछ होगा क्या। अगला हम लोग देखते हैं कमैया बर भाजी भात, कमैया बर भाजी भात खसुआ भर सुवारी। तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है, कमैया, कमैया मतलब जो कमाने वाला, जो कमाने वाला, जो घर का पालन पोषण करता है उसके बारे में बोला जा रहा है। कमैया बर, कमैया बर मतलब कि कमैया के लिए भाजी भात, जो कमाने जाता है, मेहनत करता है, घर का पूरा भार उठाए हुए है, उसको जो है क्या दिया जा रहा है, भाजी भात। भाजी मतलब कोई सा भी भाजी हो सकता है, भात मतलब सूखा भाजी, सूखा भात उसको खिलाया जा रहा है। और जो खसुआ है, खसुआ मतलब जो कुछ नहीं करता है उसके लिए सोहारी, सोहारी मतलब क्या होता है, आ, ये सोहारी क्या पूरी को बोला जाता है कि खीर को, खीर को तस्मई बोला जाता है, सोहारी मतलब पूरी, हाँ। तो जो कुछ नहीं करता है, बेकार घर में बैठा है, उसको जो है पूड़ियां खिलाया जा रहा है, अच्छी अच्छी चीजें खिलाई जा रही है। तो यहां पर जो कमाने जा रहा है, जो अच्छा काम कर रहा है, उसको जो है एक तरह से ध्यान नहीं दिया जा रहा है, उसको कोई तवज्जो नहीं दिया जा रहा है, लेकिन जो कुछ नहीं कर रहा है उसको फिर काफी खातिर हो रही है। तो इसका हो जाएगा योग्य व्यक्ति के साथ भेदभाव करना, मतलब जो योग्य है, जो कमाने खान कमाने जा रहा है, घर का भार उठाया हुआ है, उसको जो है बिल्कुल ध्यान नहीं देना इस टाइप से। तो योग्य व्यक्ति के साथ भेदभाव करना। तो यहां पर भाई आपका कूट क्या बनेगा, चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, ये जो है आपका कूट बन रहा है, चार एक दो तीन। तो ये बड़ा मजेदार था, चार एक दो तीन, चार एक दो तीन। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सुमेलित करने को बोल रहा है अभ्यारण्य और जिला। देख लेते हैं, सीता नदी वन्य प्राणी अभ्यारण्य भाई धमतरी में है। अचानक मार टाइगर डाइगर हो गया है, माफी चाहूंगा, मतलब ट के जगह द कहां से लग गया, तो टाइगर है, अचानक मार टाइगर रिजर्व ये मुंगेली में है। उदंती अभ्यारण्य गरियाबंद में है। पामेड़ अभ्यारण्य ये है आपके बीजापुर में। तो यहाँ कूट क्या बनेगा, दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, ये जो है आपका कूट बनेगा, दो चार एक तीन, दो चार एक तीन। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कालिदास कृत मेघदूत का छत्तीसगढ़ी अनुवाद करने वाले साहित्यकार का नाम बताइए। तो भाई पंडित पंडित मुक पंडित मुकुटधर पांडे, इन्होंने जो है मेघदूत का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया है। ऐसा कहा जाता है कि महाकवि महाकवि कालिदास जी वाकाटक नरेश प्रवर सेन के शासनकाल में छत्तीसगढ़ की यात्रा पर आए थे और सिरपुर में भी रहे। उसके बाद ये जो है ना, जो रामगढ़ की पहाड़ियां हैं वहां पर भी इन्होंने काफी समय व्यतीत किया और रामगढ़ की पहाड़ियों में ही जो सीता बेंगरा की गुफा है वहां पर प्राचीन नाट्यशाला है, तो हो सकता है इस वजह से वो रामगढ़ गए होंगे, वहां पर नाटकों का मंचन वगैरह होता रहा होगा, तो वहां पर वो गए रहे और वहीं रामगढ़ में रहते हुए उन्होंने मेघदूत की रचना की। और मेघदूत का फिर छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किसने किया, मुकुटधर पांडेय जी ने। तो भाई इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने ACF काफ़ी सारे बच्चे जो है इसका मतलब डिमांड कर रहे थे कि ACF का जो क्वेश्चन पेपर है उसके क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। तो इसको हम लोगों ने देखा, इसमें छत्तीसगढ़ से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे 50 क्वेश्चन, तो सभी को हम लोगों ने डिटेल से एक्सप्लेन किया। इसके अलावा ना ACF के इस क्वेश्चन पेपर में हिंदी भाषा, छत्तीसगढ़ी भाषा और जो एप्टीट्यूड है, अंग्रेजी, अंग्रेजी से तो खैर cgpsc प्रीलिम्स में क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन जो हिंदी भाषा, छत्तीसगढ़ी भाषा अगर आप लोग कहेंगे तो मैं उसको भी डिटेल से आप लोगों के साथ एक्सप्लेन करूंगा। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि इसके अलावा और कौन से पेपर का इस तरह से डिस्कशन वाला वीडियो बनाना है और इस वीडियो में आपने कितने क्वेश्चन को सॉल्व किया, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो या फिर आप लोगों को लगता है कि मैंने कहीं पर कोई मिस्टेक की है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।